आप सभी का स्वागत है exam tak यूट्यूब चैनल में। आज का जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। डीएसएसबी की जो वैकेंसी है उसके बारे में आपको पूरी डिटेल मिलने वाली है, जिसमें सात हज़ार से भी ज़्यादा की पोस्ट निकली है और इस पर काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि इस पर आप लोग वीडियो बनाइए। इस वीडियो में आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। सो अगर आप लोग भी इसके लिए अप्लाई करने वाले तो अप्लाई करने से पहले ये वीडियो जरूर से देख लेना, जिसमें आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, कौन सी आपको बातों का ध्यान रखना है। Official Notification का Link दे दूंगा, साथ में अप्लाई करने का भी आपको Link मिल जाएगा, ताकि आप लोग बहुत ही आसानी से अप्लाई कर पाएंगे। इस वीडियो को WhatsApp, Telegram, Twitter, Facebook and सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर देना, ताकि सभी को पता चल जाए। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। अगर बात किया यहाँ पर जो है आपको पूरी डिटेल कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में मिल जाएगी, कोई आधी अधूरी या फेक जानकारी नहीं है। DSSB recruitment जो है टीजीटी असिस्टेंट टीचर, इसके अलावा LDC, counsellor, head clerk and patwari के लिए जो है अलग अलग पोस्टों के लिए निकली है। टोटल जो है सात हज़ार से भी ज़्यादा की पोस्ट यहाँ पर निकली हुई है। इंपॉर्टेंट याद रखना। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात करें तो पच्चीस मई से इसके जो है फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं, यानी कि जो है पच्चीस मई से फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं एंड चौबीस जून लास्ट डेट है, यानी कि लगभग एक महीने तक आप लोग जो है फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। तो एक महीने तक आप लोग फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, जल्दी से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। हो सकेगा तो मैं इस पर वीडियो भी बना दूंगा ताकि किस तरह से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। बाकी इसका Link नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि वहां से आप लोग जो है बहुत ही आसानी से अगर आप मोबाइल फ़ोन का भी यूज करें तो भी आप लोग अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि इसमें कोई ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है, ठीक है ना, आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर अगर बात किया टोटल पोस्ट कितनी है और अलग अलग, जैसे टीजीटी के लिए अगर बात किया तो छः हज़ार तीन सौ लगभग पोस्ट है, छः हज़ार दो सौ अट्ठावन पोस्ट है, ठीक है ना। ये टीजीटी सभी सब्जेक्ट्स के हैं। अगर आपको एक एक सब्जेक्ट का देखना है तो आपको जो उसके लिए Link नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, Official Notification पढ़ सकते हैं। असिस्टेंट टीचर अगर बात की जाए तो यहाँ पर लगभग जो है छह सौ से भी ज़्यादा पोस्ट है। एलडीसी के लिए लगभग तीन सौ पोस्ट है, काउंसलर के लिए पचास पोस्ट है, हेड क्लर्क के लिए बारह है और पटवारी के लिए दस पोस्ट है। ये आप लोग देख पाएंगे अलग अलग पोस्ट वाइज है और कुल मिलाकर सात हज़ार से भी ज़्यादा पोस्ट हैं। इंपॉर्टेंट याद रखना, बहुत ही बड़ी वैकेंसी है। एसएससी जीडी के बाद में ये जो है अभी वैकेंसी निकली है। और अगर बात करें डीएसएसबी की, डीएसएसबी की फुल फॉर्म क्या है, दिल्ली में ये वैकेंसी है इसलिए, लेकिन आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। अगर बात करें ऑनलाइन फ़ीस की तो जनरल एंड ओबीसी वर्ग के लिए विद्यार्थियों को सौ रुपये का शुल्क देना पड़ेगा। एक मिनिमम फीस है सौ रुपये का, आप ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। एंड जो एस टी, एस सी और पी एच कैंडिडेट्स हैं उनके लिए कोई भी यहाँ पर जो है शुल्क नहीं लगने वाला, वो जो है बिल्कुल free of cost form apply कर पाएंगे। तो आप सभी के लिए बेहतरीन मौका है, ज़रूर से अप्लाई कर देना। अब अगर बात की है यहाँ पर एज लिमिट की, ठीक है ना, इंपॉर्टेंट है, सभी के सभी एस्पेक्ट्स पर मैं बात करने वाला हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं जरूरी हो जाता है। अगर आप वीडियो बनाओ तो फिर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लेके जाओ, अप्लाई करो तो भी उससे पहले आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। अभी तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आनी बाकी है, इसमें कैसे सिलेक्शन होता है सब कुछ डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को लास्ट तक देखना एंड देखने के बाद आप लोग शेयर जरूर से कर देना ताकि सबको पता चले। अगर एज लिमिट की बात करें टीजीटी टीचर्स के लिए थर्टी टू ईयर्स जो है मैक्सिमम है, इसमें कोई भी छूट नहीं है। थर्टी टू एज मैक्सिमम होनी चाहिए सभी कैंडिडेट्स के लिए, सभी वर्ग के लिए, मिनिमम नहीं है क्योंकि मिनिमम अगर आपने डिग्री पास में है आपके तो मिनिमम एज जो है आपने ऑलरेडी पार कर ली है। अगर बात करें assistant teacher and assistant teacher में, यहाँ पर अधिकतम तीस वर्ष है, ये आपको याद रखना है। एंड इनमें जो है अगर बात की जाए एसटी वालों को पाँच वर्ष और ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट है। बाकी Official Notification में आप लोग पूरी डिटेल देख पाएंगे। एलडीसी के लिए अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष है, काउंसलर के लिए जो है अधिकतम थर्टी वर्ष है। एंड नेक्स्ट अगर मैं थोड़ा सा आगे बढ़ूँ, यहाँ पर जो है अगर बात की जाए, थोड़ा सा आप लोग रुक जाए, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। एंड पटवारी के लिए अगर बात करें तो इक्कीस से सत्ताईस वर्ष है पटवारी के लिए। अब ये तो हो गया। अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आप डेली करंट अफेयर्स का वीडियो नहीं देखते तो जरूर से देख लीजिए। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो डीएसएसबी का एग्जाम आने वाला है, इसमें जो जीके आने वाला है, इस जीके बिल्कुल कवर हो जाएगा। आप लोग डेली छः बजे जो है हमारे चैनल पर करंट अफेयर्स का वीडियो आता है, अगर उस वीडियो को देखते हैं तो आपको जो है जीके बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। सो डेली ज़रूर से देखिएगा, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है ना। अब स्टार्ट करते हैं, अब मतलब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, ठीक है ना। अगर बात की एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर टीजीटी के लिए क्या होगा, जिस सब्जेक्ट के लिए आप लोग अप्लाई करें उस सब्जेक्ट में आपसे बीए ऑनर्स किया होना चाहिए। जैसे अगर आप हिस्ट्री के लिए फॉर्म भरें तो हिस्ट्री से आपको बीए ऑनर्स होना चाहिए, ठीक है ना। साथ में ट्रेनिंग एजुकेशन में डिप्लोमा होना चाहिए टीचर्स, और सीटेट की परीक्षा पास होना अनिवार्य। अब आप लोग घबराना मत, क्योंकि आगे कुछ ऐसी भी पोस्ट है जहां पर टेंथ ट्वेल्थ वाले भी अप्लाई कर पाएंगे। तो इसमें जो है टीजीटी पद जिसमें 6000 से भी ज़्यादा पोस्ट है, अगर आपने सीटेट परीक्षा पास की हुई है, बहुत ही बेहतरीन मौका है, आप लोग इसमें अप्लाई कर लीजिए। ज़बरदस्त आपके लिए वैकेंसी है। अगर आपके किसी दोस्त ने भी की हुई है तो उसके साथ वीडियो शेयर कर देना ताकि उसको भी पता चले। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर असिस्टेंट टीचर की बात करते हैं। अगर बात करें असिस्टेंट टीचर की, तो यहाँ पर अगर बात करें न्यूनतम पचास जो प्राइमरी हैं उनके लिए अगर बात करें पचास प्रतिशत अंकों के साथ कक्षा ट्वेल्थ होनी चाहिए, जबकि जो नर्सरी वालों के लिए उनको जो है कक्षा ट्वेल्थ उत्तीर्ण होना चाहिए, कोई भी परसेंटेज नहीं चाहिए, ठीक है ना। साथ में आप उनको जो है नर्सरी शिक्षा में डिप्लोमा होना चाहिए और बीएड होनी चाहिए नर्सरी से, ये ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। अगर प्राइमरी की बात की जाए तो यहाँ पर दो वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए, जो ई टी जे बी टी वगैरह ये सब होता ना, उसमें किसी भी में जो है दो वर्ष का डिप्लोमा होना चाहिए। तो ये थी सिंपल से स्टेप। अगर नेक्स्ट बात करें एलडीसी की, इंपॉर्टेंट पोस्ट है जो कि एलडीसी की तीन सौ पोस्ट है और मैक्सिमम स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई करने वाले हैं। कक्षा दसवीं उत्तीर्ण चाहिए आपको, बाकी कुछ भी नहीं चाहिए, यानी कि कुछ भी एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी नहीं चाहिए। सिंपली अगर आप टेंथ पास है तो एलडीसी के लिए आप लोग फॉर्म भर पाएंगे और तीन सौ पोस्ट है, कम नहीं होती है, काफ़ी अच्छी है। कंप्यूटर पर आप लोग जो है word typing thirty five word per minute और इंग्लिश के और हिंदी के थर्टी वर्ड पर मिनट ये आसानी से कर पाएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं। पहले एग्जाम होगा उसके बाद ये सब होगा, तो उसकी कोई टेंशन नहीं लेनी। अगर आप लोगों ने टेंथ पास है एंड अप्लाई करना चाहते हैं ज़रूर से कर सकते हैं।
सिलेबस भी मैं आपको आगे बता दूंगा। काउंसलर की बात की जाए तो स्नातक या स्नातकोत्तर जो है निम्न विषयों में होने चाहिए। साइकोलॉजी में अगर आपने किया हुआ है तो फिर आप लोग काउंसलर बन पाएंगे, ये आप लोग देख पाएंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर आगे बढ़ जाए तो यहाँ पर अगर बात करें हेड क्लर्क की, तो हेड क्लर्क के लिए बैचलर डिग्री होना चाहिए तथा कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए। जो भी कंप्यूटर सर्टिफिकेट होता है वो आपके पास होना चाहिए। और साथ में जो है अगर बात करें बैचलर की डिग्री होनी चाहिए, बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी हो कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। एंड अगर बात की जाए यहाँ पर पटवारी के लिए, तो पटवारी के लिए भी सिंपल सी बैचलर डिग्री चाहिए, बीए, बीएससी, बीकॉम कोई भी हो आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। तो ये थी अभी तक की जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अलग अलग पोस्ट के आधार पर। ऐसा वीडियो शायद आपको यूट्यूब पर नहीं मिला होगा जिसमें पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो है काफ़ी स्टेप बाय स्टेप दी गई हो। बाकी वीडियो तो बहुत मिल जाएंगे, मैं वीडियो बहुत ही वैकेंसीज का कम बनाता हूँ क्योंकि एक एजुकेशनल चैनल है, यहाँ पर इन्फॉर्मेशन तो आपको सब जगह मिल जाएगी, लेकिन जब झूठ इन्फॉर्मेशन बहुत हो जाती है तब मैं जो है वीडियो बनाता हूँ। और इससे रिलेटेड काफ़ी सारे मेरे पास क्वेश्चन आ रहे थे कि डीएसएसबी पे जो वीडियो बनाना है। अगर बात करें dsssb vacancy में सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, टीयर वन का एग्जाम होगा, टीयर टू का एग्जाम होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा, जैसे अगर बात करें एलडीसी वालों का टाइपिंग टेस्ट वगैरह होगा, ये सब होगा, ठीक है ना। तो ये सब आपको मोटे मोटे तौर पर मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। Official Notification मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, एक बार जरूर से देख लेना चाहिए ताकि आपको सब कुछ क्लियर हो जाए, क्रिस्टल क्लियर। अब अगर बात करें यहाँ पर सब्जेक्ट कौन से होंगे, एग्जाम सिलेबस एंड ये फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ टीयर वन का एग्जाम सिलेबस है, टीयर टू का एग्जाम सिलेबस हो सकता है सभी पोस्ट के लिए अलग अलग कुछ ना कुछ हो, लेकिन मैं टीयर वन के लिए कॉमन जो एग्जाम होगा उसके लिए बता रहा हूँ। इसमें भी हो सकता है कुछ टेक्निकल सब्जेक्ट हो, उसमें कुछ अलग सब्जेक्ट हो, लेकिन मोटे मोटे तौर पर यही सब्जेक्ट रहेंगे। जनरल अवेयरनेस आएंगी एंड जनरल अवेयरनेस की तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है, क्योंकि आप जिस चैनल पर ये वीडियो देख रहे हैं exam tak पर, इसका रिकॉर्ड ये है कि exam tak का अगर आप करंट अफेयर्स वीडियो जब तक आपका एग्जाम होता है तब तक रेगुलर फॉलो करते हैं तो आपका जो है अगर बात की जाए जीके में जितना भी स्कोर होता है उससे सेवेंटी परसेंट स्कोर तो आप लोग बिना किसी बुक को फॉलो किए हुए ओनली करंट अफेयर्स और exam tak का स्टैटिक जीके के वीडियोस देखकर आप लोग कर कर पाएंगे। तो आज ही चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो और साथ में कल से ही सुबह छः बजे करंट अफेयर्स देखने लग जाना। History, polity, constitution, sports, art and culture, geography, economics, every day science, scientific and यहाँ पर जो national information, international organisation and institute. अब आप लोग सोच रहे हो करंट अफेयर्स तो है ही नहीं, जो हमारा करंट अफेयर्स का वीडियो उसमें ये सब जानकारी बिल्कुल बहुत ही अच्छे से मिलती है, इसलिए आप लोग जरूर से देख लेना, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पर रीजनिंग में, तो रीजनिंग मैंने जो है शॉर्ट में यहाँ पर बिल्कुल बताया, बाकी रीजनिंग के लगभग सभी टॉपिक जो भी आप लोग जानते हो, जो भी हैं टॉपिक वो सभी यहाँ पर आने वाले हैं। एसएससी के लगभग आप लोग सभी टॉपिक मान सकते हैं, ठीक है ना। Verbal and non verbal reasoning. Numerical ability की अगर बात की मैथमेटिक्स की, तो यहाँ पर जो अगर बात की जाए अर्थमेटिक का मैक्सिमम पोर्शन आएगा, सिंप्लीफिकेशन, डेसिमल, डीआई आएगा, fraction, LCM, HCF, ratio, percentage, average, time and work, time distance, table and graphs, S I C I, मतलब कि अर्थमेटिक का पूरा पोर्शन आपके यहाँ पर आने वाला है। एडवांस शायद यहाँ पर नहीं है, ठीक है ना। इंग्लिश की अगर बात करें, क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज की अगर बात करें तो passage, vocabulary, grammar, sentence structures, synonym, antonym, यही सब, मतलब एकदम से नॉर्मल सा सिलेबस है, आप लोग कवर कर पाएंगे अगर आप अच्छे से इसके लिए जो है डेडिकेटेडली फोकस होकर तैयारी करें। वाक्य प्रयोग, समानार्थी, विलोम शब्द वगैरह यही सब जो है हिंदी का भी सिलेबस होगा। जिनके सब्जेक्ट हिंदी है उनको हिंदी आएगी और जिनके सब्जेक्ट इंग्लिश है उनकी इंग्लिश आएगी, ठीक है ना। जाहिर सी बात है, इसमें कोई डाउट की बात नहीं होनी चाहिए। तो ये मैंने आपको मोटे मोटे तौर पर पूरा का पूरा क्रिस्टल क्लियर कर दिया है, आपको पूरी कंप्लीट डिटेल दे दी है। अब मैं आपको बता दूं इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको यहाँ पर अगर बात करें अप्लाई 25 मई से जो है अप्लाई स्टार्ट हो जाएंगे and click here to apply, यहाँ पर क्लिक करते हैं आप लोग जो है डीएसएसबी के ऑफिशियल साइट से अप्लाई कर पाएंगे। अब आप लोग को कैसे पहुँचना है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सबसे ऊपर लिंक मिल जाएगा या फिर कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर कमेंट मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करते हैं आप लोग इसी पूरी पोस्ट में मिल जाएगी जहां पर अभी आपने ये डिटेल देखी है ना, इसी पोस्ट में आप लोग पहुंच पाएंगे। एंड यहां पर सबसे नीचे जब जाएंगे तो यहां पर आप लोग को मिल जाएगा, ये exam tak की ऑफिशियल वेबसाइट है, कोई फेक वेबसाइट नहीं है। यहाँ पर आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। 25 मई के बाद Official Notification आप आज भी जाकर यहाँ से पढ़ पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं D S S B dot Delhi dot G O V dot in and Telegram channel को हमारा जरूर से ज्वाइन करना। डेली जीके की क्विज चलती है, साथ में आपको बहुत ही जॉब अलर्ट्स वगैरह मिल जाएंगे एंड डेली करंट अफेयर्स वगैरह मिल जाएंगे, जीके नोट्स भी आपको हमारी वेबसाइट पर मिलेंगे। सो ये था पूरा कंप्लीट इन्फॉर्मेशन वीडियो। EXAM tak चैनल को सब्सक्राइब कर लो और डेली सुबह छः बजे करंट अफेयर्स का वीडियो जरूर देखो। अगर आपको इस वैकेंसी के बारे में कोई भी डाउट है तो फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, आपके लिए कमेंट बॉक्स खुला है। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एंड ये जो वीडियो मैंने इस बार लैपटॉप में शूट नहीं किया है, अपने मोबाइल फ़ोन में पहला वीडियो शूट किया है। कैसी आवाज़ आई मुझे नहीं पता, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताना। जय हिंद जय भारत।